टाउन दर्शन द्यूस समाचार ही नहीं विचार भी उलहास नगर कैम्प नमबर तीन डेड़ा संत बाबत हैरा सिंग दर्बार की तरफ से रविवार उन्दी सप्तमबर के दिन लंगर सेवा के लिए विशेश गाड़ी का उदुकाटन किया गया जहां दर्बार साहिब के गादी सिर बाई साब जस्कीरा सिंग बाई साब टेलो सिंग अमरी सिर सिपदारी बेहंडी सत प्रीत कौर बेहंडी सत शोख ये प्रीत कौर गोपी हसी जा अनुमनवानी दिपेश हसी जा जगदीश पंजवानी सोनु विश्णानी सहत संगत सब्सक्राइब करो मैं अपनी चरंदूल पाउं तुमंद्वार पस अपना कसा हूं यही दान मांगों करो जा हमारी सब्सक्राइब का प्रेशन में जारिया ने काम याद्मियां गल्पियां भुलना चुका असर वादेगा दन्गुरु नानिक दर्बार डेरा संत बाबा थारा सिंग साहिब की तरफ से आज विशेश रूप से जैसे हमारे पिता जी का शौंग था बैजबी शेयर के उपर आपती आए तो पहली सेवा दर्बार की तरफ से शुरू होनी चाहिए वो हमेशा 15-17 टन चावल यहां पे स् खालती आ रही है तो विशेश उप से जैसे बिल्डिंग गिर्ती है जहां पे वहां पर लोग अंदर होते हैं जो उनको फायर बगेट वाले नीकालते हैं पुलीस निकालती है वहां पर हाजी मलंग में मेला लगता है पुलीस के लिए सब शेहर की सुवीधा के लिए नंग भाई मेरान सिंग के पहल को ठूल वार सिखंग कुरू औरा चाहिए वूखों को प्यासव को पानी में देना का पानी में करें जैसा संगत करें को रही जिसक मैरान शक्रूर Хотा र नंकर करके इसे ही लंगर की घड़ी करने बाई मेरान सिंग की दरबार में आज खड़े हैं हम लोग यहां पर यहीं परन्या दिये गए से के गरीब लोगों को और जो भी संगत आए उनको भूखा नहीं रहने का है इसलिए बाई साथ ने हमें यहीं सिखाया है कि हमेशा नंगर के साथ में रहो लंगर चालू रहे 24 ग एक ऐसी सेवा है जो हमको करते हुए बहुत खुशी होती है बहुत खुशी की बात है जो बाई साथ ने लंगर सेवा की गाड़ी शुरुवात की है यह गाड़ी की लंगर की सेवा अगर किसी की घर में बर्ड़े है तो अपनी यह गाड़ी लेकर जरुतमन लोगों को आज बहुत बड़ी खुशी की बात है कि उन्होंने लंगर की शुरुआत की जो जगे जगे पर जाकर लंगर की सेवा देगी यह सेवा 5 तारीक और 19 तारीक को शेहर के प्रमुक बजारों में दी जाएगी वहीं जब भी शेहर के उपर कोई मुस्य बताती है वैसे भी बाई साथ की तरफ से लंगर सेवा रहती है अब यह होगा कि यह गाड़ी सीधा लंगर लेकर वहां पहुचेगी और जो भी संगत है उन्हें गरम खाना खाने को मिलेगा बाई साथ ऐसे ही कारे करते रहें मानव सेवा के यही अन्य हम उम्मीद करते हैं और यह कारे आगे बढ़ते रहें